नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 9 मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, शुक्ल पक्ष की सातवीं तिथि है, नक्षत्र कृत्तिका है, योग विष्कम्भ है। दिन का जो करण है वह ग्रह है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर एक बजकर एक मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट से लेकर दो बजकर छह मिनट तक और यमगंड काल सुबह आठ बजकर दस मिनट से लेकर नौ बजकर उनचालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। तो आज के दिन पैसे के मामले में इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है या फिर आपके जो फैमिली मेंबर्स है, आपके जो कुटुंब के जो, जो लोग हैं उनके लिए कुछ खर्चे वगैरह होने की संभावना है। आज का दिन वैसे देखा जाए तो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे इन्वेस्टमेंट प्लान आपके सामने आ सकते हैं जो कि भविष्य में जाकर आपके लिए फायदेमंद भी साबित हो सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। तो आज का जो दिन है, आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। आज के दिन आप बहुत ज्यादा बिजी भी साबित रहोगे। जो भी महत्वपूर्ण काम है हाथ में ले सकते हो। आज के दिन आपके ट्रैवलिंग वगैरह होने की संभावना काफी ज्यादा बनती है। कुल मिलाकर देखा जाए तो आज के दिन आपका शुभ फलदायी होगा। सिर्फ थोड़ा सा सेहत के बारे में ध्यान रखना आवश्यक होगा, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। तो आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। खास करके आज के दिन पैसे के मामले में अगर कोई भी अगर आप कोई खर्चे करने हैं या फिर इन्वेस्टमेंट करनी है तो आज के दिन के संदर्भ में कोई निर्णय नहीं लेना। अगर लेते हो तो आपकी जो निर्णय है वो चूकने की संभावना ज्यादा लग रही है। थोड़ा सा स्ट्रेस आज के दिन आपको आ सकता है और वो भी आपके पैसे के लेकर हो सकता है। तो थोड़ा सा ऐसी कोई बात होती है तो थोड़ा सा खुद पर संयम रखिए। एक दो दिन के बाद ये जो बातें हैं, ये जो स्ट्रेस है वो काफी मायनों में नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना होगा या फिर उनके साथ आपका जो दिन है वो काफी अच्छे तरीके से कट सकता है, बीत सकता है। उसी प्रकार प्रत्यक्ष लाभ के बारे में भी कुछ अच्छे लाभ जो कि आपको नहीं मिल रहे, उस प्रकार के लाभ मिलने की संभावना भी आज के दिन काफी अच्छी बनती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो आपका दिन है शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में कुछ अच्छे विचार आज आपके मन में आ सकते हैं। अगर आप कोई बिजनेस वगैरह करते हैं तो बिजनेस किस तरह से बढ़ाया जाए या फिर उसमें किस तरह से इजाफा किया जाए, इसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें हो सकती है या फिर इसके संदर्भ में कुछ अच्छे विचार आपके आप, आपके मन में आ सकती है। उसके ऊपर अगर आप इम्प्लीमेंट करते हो तो वह भविष्य में जाकर उसके कुछ अच्छे फायदे भी आपको मिल सकते हैं। तो कुल मिलाकर आज का जो दिन है थोड़ा सा बिजी होगा, थोड़ा सा आप ज़्यादा विचार करोगे और किस तरह से अपने करियर को आगे बढ़ना है इसके इसके संदर्भ में कुछ मनन या फिर कुछ चिंतन भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो आज का जो आपका दिन है शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। भविष्य लेकर भविष्य को लेकर जो भी जो भी महत्वपूर्ण प्लान या फिर योजनाएं हैं उसके संदर्भ में कुछ विचार मंथन हो सकता है। और आपकी जो राशि है काफी विचार करने वाली राशि, हालांकि हालांकि निर्णय जल्दी नहीं ले पाती लेकिन विचार ज्यादा करती है और आपके जो विचार होते हैं वो काफी ज्यादा प्रैक्टिकल होते हैं, टू द पॉइंट होते हैं। तो इस वजह, वजह से आज का जो दिन है थोड़ा विचार मंथन में जा सकता है, थोड़े बहुत ट्रैवलिंग भी हो सकती है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना, खास करके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कोई भी महत्वपूर्ण काम हाथ में बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर लेते हो तो उसमें कुछ प्रलंब विलंब हो सकता है, तो ध्यान रखिए किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। थोड़ा सा अगर आप किसी व्याधि से पीड़ित है तो उसके जो लक्षण है वो आज के दिन आपको दिखाई दे सकते हैं। आज आपका जो मूड होगा वो नॉर्मल नहीं देखा जाएगा। वैसे देखा जाए तो आज का आ, आपका जो मूड होता है नॉर्मली वो काफी खुशनुमा होता है, लेकिन आज का जो दिन है थोड़ा सा अलग थलग साबित होगा, लेकिन इसके विपरीत परिणाम आपके ऊपर दिखाई नहीं देंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर छोटी-मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो कुल मिला के आज का जो आपका दिन है शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। तो आज के दिन के बारे में अगर देखा जाए तो सेहत के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक आवश्यक होगा। मेंटल स्ट्रेस, मानसिक तनाव में आज के दिन आप आ सकते हो। हालाँकि ये जो तनाव है वो एक आध दो दिन के लिए होगा, इसके इसके जो गहरे असर है वो आप पर देखे नहीं जाएंगे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा खुद पर संयम रखिए, खुद की जो स्वास्थ्य है उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। हालांकि आपकी जो राशि है वो बहुत ही बिजी बॉडी है, बहुत ज़्यादा काम करती है, यहाँ वहाँ घूमती टहलती फिरती है। तो उसके संदर्भ में अगर आपको कोई फिजिकल के लेवल पर, मतलब शारीरिक स्तर पर अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हार्मनी काफी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर भी आप दोनों में बहुत ही अच्छी हार्मनी देखी जाएगी जा, देखी जाएगी। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह होने की संभावना काफी अच्छी बनती है। तो कुल मिलाकर आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी हार्मनी आज काफी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है उसमें भी काफी अच्छी बढ़ोतरी देखी जाएगी देखी जाएगी। कुल मिला के आज का जो दिन है काफी शांतिपूर्ण बीतने वाला है। कुछ अलग ही प्रकार के स्वास्थ्य के बारे में कुछ अच्छी बातें आप आज आपको मिल सकते हैं। मन शांति जिसे हम कहते हैं वो भी मिल सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो आपका दिन है शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा बिजी डे आपके लिए साबित हो सकता है। अगर अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनमें और आप में हार्मनी है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए काफी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 9 मार्च 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।